बिहार विधानसभा चुनाव अपने नियत समय पर ही होगा। इसको लेकर चुनाव आयोग ने दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं। जारी दिशा निर्देश के अनुसार इस बार नामांकन की प्रक्रिया ऑनलाइन होगी। सिक्योरिटी रकम भी ऑनलाइन ही जमा करना होगा। घर घर प्रचार करने हेतु सिर्फ 5 लोगों के ग्रुप को ही अनुमति मिलेगी। वोटिंग के पहले मतदाताओं को दस्ताने उपलब्ध करवाए जाएंगे। हर बूथ पर थर्मल स्कैनर उपलब्ध होगा। साथ ही सभी लोगों का स्कैन आवश्यक होगा। सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना होगा। गृह मंत्रालय के निर्देश के अनुसार रैली सभा की अनुमति मिलेगी। सभी बूथों पर साबुन और सैनिटाइजर उपलब्ध होंगे। 1000 से ज्यादा मतदाता एक बूथ पर नहीं होंगे। मतदान के लिए बड़े हॉल का इस्तेमाल होगा। चुनाव से जुड़े लोगों के लिए मास्क एवं ग्लव्स लगाना अनिवार्य होगा। विधानसभा स्तर पर हेल्थ ऑफिसर होंगे। कुछ दंडात्मक प्रावधान भी होंगे। कोरोना संक्रमित मतदाता के लिए बैलेट पेपर उपलब्ध करवाए जाएंगे। बुखार वाले मतदाता आखिर में मतदान करेंगे। banka जिला के Rajoun प्रखंड अंतर्गत चकसफिया बरौनी पड़घड़ी सड़क मार्ग स्थित कतरिया राजघाट नदी पर करीब 1 करोड़ की लागत से बन रहा पुल बनने से पहले ही ढलाई के क्रम में ध्वस्त हो गया। इस दौरान पुल पर काम कर रहे मजदूर बाल बाल बच गए। जानकारी के अनुसार लॉकडाउन के शुरुआती दौर से ही पुल का निर्माण कार्य चल रहा है। गुरुवार को पुल के एक भाग के ढलाई का काम पूर्ण हो गया था। अचानक शाम में ही सेंटरिंग गिर जाने से पूरा ढलाई नीचे आ गया। इससे निर्माण हो रही पुल की गुणवत्ता का आकलन किया जा सकता है। इस पुल के निर्माण से Dhoraiya Rajoun प्रखंड के जाने के बीच कई पंचायतों के लिए दूरी कम हो जाएगी। ढलाई के क्रम में ही पुल ध्वस्त हो जाने के कारण आसपास के गांव के लोग देखने के लिए भीड़ उमड़ पड़ी। इस पुल के लिए निर्माण के लिए SYGSY के द्वारा उच्च स्तरीय RCC पुल के लिए देवघर के सतीश पंडित को ठेका दिया गया है। banka नगर परिषद के उपचुनाव के तहत समाहरणालय स्थित सभागार में उपसभापति पद का चुनाव हुआ, जिसमें उपसभापति के लिए 2 उम्मीदवारों ने पर्चा भरा। संतोष सिंह एवं राजकुमार रजक ने इस पद के लिए अपना अपना पर्चा भरा। निर्वाची अधिकारी सह जिला लोक शिकायत निवारण पदाधिकारी अमिताभ सिन्हा, अनुमंडल पदाधिकारी मनोज कुमार चौधरी, स्थापना उपसमाहर्ता शालिग्राम शाह की मौजूदगी में कराए गए मतदान में संतोष सिंह को 15 मत प्राप्त हुए, वहीं राजकुमार रजक को 8 मत प्राप्त हुए। निर्वाची पदाधिकारी ने उपसभापति के पद के लिए संतोष सिंह के निर्वाचन की घोषणा की। नगर परिषद के सभापति समेत 3 पार्षदों ने मतदान में भाग नहीं लिया। मालूम हो कि banka नगर परिषद में 26 वार्ड है। समाहरणालय परिसर के इर्द गिर्द दंडाधिकारी एवं पुलिस पदाधिकारियों की तैनाती की गई। मौके पर अंचलाधिकारी banka सुजीत कुमार, पुलिस निरीक्षक सह थानाध्यक्ष banka राजेश कुमार झा, सिटी मैनेजर नगर परिषद रितेश कुमार आदि मौजूद थे। amarpur मुख्य सड़क पर महगामा मोड़ के समीप गुरुवार की संध्या पेड़ से बाइक टकरा जाने से 3 युवकों की घटनास्थल पर मौत हो गई, जबकि एक युवक गंभीर रूप से घायल हो गया। हादसे के शिकार बने युवकों में ललन मंडल, चक्रधर मंडल और कमल राय थे। तीनों Barahat लकड़ा के रहने वाले थे। घायल प्रीतम कुमार को banka भेज दिया गया, जहां से उसे भागलपुर रेफर कर दिया गया। पुलिस ने तीनों शवों का पोस्टमार्टम करने के लिए banka भेज दिया। पुलिस ने दुर्घटनाग्रस्त बाइक जब्त कर ली। लोगों ने बताया कि banka की ओर से एक ही बाइक पर चार युवक तेज गति से amarpur की ओर आ रहे थे। महागामा मोड़ के समीप उसकी बाइक सड़क किनारे इमली के पेड़ से टकरा गई। हादसे में तीन युवक की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि एक गंभीर रूप से जख्मी हो गया। घायल प्रीतम के पास से मोबाइल लेकर बात की गई तो पता चला कि वह Dhoraiya के मकेश्वर टोला का रहने वाला था। थानाध्यक्ष ने बताया कि मामले की जांच की जा रही है। सद्भावना दिवस पर amarpur के थाना परिसर में थानाध्यक्ष कुमार सन्नी के नेतृत्व में पुलिस कर्मियों के द्वारा शपथ ग्रहण समारोह का आयोजन किया गया। इस अवसर पर थानाध्यक्ष ने उपस्थित पुलिस कर्मियों को आम लोगों के साथ सौहार्दपूर्ण तरीके से पेश आने की शपथ दिलाई। मौजूद पुलिस कर्मियों ने शराबबंदी का पूरी ईमानदारी से पालन करने, थाना परिसर में आए फरियादियों के साथ भाईचारे एवं मित्रतापूर्वक व्यवहार करने, अपराध नियंत्रण करने, अपनी ड्यूटी पूरी ईमानदारी से पालन करने का शपथ लिया। इस अवसर पर अवर निरीक्षक विजय शंकर सिंह, रामाश्रय प्रसाद, सहायक अवर निरीक्षक कपिल देव यादव, जमशेद खान, महेश्वर पासवान, सुदय कुमार, सिपाही निखिल कुमार, पवन कुमार, सीताराम कुमार, रंजीत कुमार समेत अन्य पुलिसकर्मी उपस्थित थे। राष्ट्रीय मानव सेवा पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष सह banka विधानसभा के भावी प्रत्याशी राहुल सिंह चौहान की गिरफ्तारी हुई है। उसकी गिरफ्तारी महिला थानाध्यक्ष रीता कुमारी के नेतृत्व में पुलिस टीम ने की। प्राप्त जानकारी के अनुसार राहुल सिंह चौहान के खिलाफ उनकी पत्नी ज्योति सिंह ने दहेज प्रताड़ना और घरेलू हिंसा का मामला दर्ज कराया था। ज्योति के द्वारा दिए गए आवेदन के अनुसार उसकी शादी हिंदू रीति रिवाज से 2017 में हुई थी। परिवार वाले नकदी सहित कार व सोने के आभूषण दिए थे, लेकिन शादी के 15 दिन बाद ही ससुराल वालों ने प्रताड़ित करना शुरू कर दिया। इस बाबत ज्योति ने बताया कि प्रताड़ित करने में उनके ससुराल के सभी लोग बराबर के हिस्सेदार हैं। सास, ससुर, भैंसुर व देवर उसको हमेशा घर से 20 लाख नगद और एक कट्ठा जमीन की मांग करते थे। इस मामले में banka महिला थानाध्यक्ष रीता कुमारी ने बताया कि उनके पति को पुलिस पकड़ने के लिए उसके घर पर गई थी, पर हर बार वह चकमा देकर भाग जाता था, लेकिन अब वह कानून के शिकंजे में आ गया है। amarpur थाना परिसर में मुहर्रम पर्व को लेकर शांति समिति की बैठक का आयोजन किया गया। बैठक की अध्यक्षता amarpur थानाध्यक्ष कुमार सन्नी ने किया। बैठक में मुख्य रूप से बीडीओ राकेश कुमार, नगर पंचायत के कार्यपालक पदाधिकारी नीलम श्वेता समेत क्षेत्र के गणमान्य लोग उपस्थित हुए। बैठक में उपस्थित ग्रामीणों को संबोधित करते हुए थानाध्यक्ष ने मुहर्रम को शांतिपूर्वक माहौल में मनाने की अपील की। मौके पर बीडीओ राकेश कुमार ने बताया कि असामाजिक तत्वों पर पुलिस की पैनी नजर है। अफवाह फैलाने वाले या किसी भी तरह का उपद्रव करने वाले की सूचना अविलंब थाने में दे। मौके पर सहायक अवर निरीक्षक कपिल देव यादव, अर्जुन कुमार, जमशेद खान, गरीबपुर पंचायत के पंसस इरफान खान, बबलू खान, शंकर महतो, इंतजार अंसारी, पंसस नियामत अली, मोहम्मद बाबर, मोहम्मद नौसाद, मोहम्मद रियाज, मोहम्मद जमरुद्दीन, मोहम्मद अरशद समेत दर्जनों की संख्या में ग्रामीण उपस्थित थे।
बिहार सरकार के द्वारा शिक्षकों के हित में लिए गए निर्णय को धोखा करार देते हुए प्रखंड के तमाम नियोजित शिक्षकों ने राज्य सरकार की नई सेवा शर्त नीति की प्रतियां जलाकर आक्रोश प्रकट किया। मौके पर उपस्थित शिक्षकों ने राज्य सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी करते हुए कहा कि ऐसी नीति लाकर बिहार सरकार ने हम शिक्षकों के साथ छल किया है। संघ के सचिव प्रकाश सिंह ने बताया कि समान कार्य के लिए समान वेतन की मांग करते हुए शिक्षकों ने 78 दिनों तक हड़ताल किया था और सरकार से 7 सूत्री मांग की उम्मीद भी की थी, लेकिन सरकार ने नई सेवा शर्त के तहत सिर्फ 15% वेतन में वृद्धि की है, वह भी आने वाले वर्ष में अप्रैल माह से लागू करने की बात कही है। इसके अलावा स्थानांतरण में सिर्फ महिला शिक्षक एवं पुस्तकालय अध्यक्षों को लाभ दिया गया है, जबकि अर्जित अवकाश 300 दिन के बदले 120 दिन कर दिया गया। सरकार के इस निर्णय का संघ द्वारा विरोध किया गया है। इस अवसर पर लक्ष्मण पासवान, परवीन कुमार मंडल, शंभू मिश्र, राजकिशोर कापरी, जीतन हरिजन, आलोक कुमार, अजय कुमार, सिकंदर प्रसाद सहित अन्य शिक्षक मौजूद थे। banka जिला के katoriya Belhar मुख्य मार्ग पर katoriya थाना क्षेत्र के तरपतिया के निकट झपटमार गिरोह ने एक बाइक सवार से 8 लाख रुपए छीन लिए। पल्सर बाइक पर सवार दोनों अपराधी घटना को अंजाम देने के बाद सुइया की ओर भाग निकले। पीड़ित रोहित कुमार यादव पिंडरा गांव निवासी ने बताया कि वह अपनी पत्नी व चचेरा भाई के साथ बाइक पर सवार होकर घर लौट रहे थे। उसने SBI branch katoriya से 1,08,000 रुपये की निकासी की थी। रुपये से भरा पॉलीथीन पत्नी के पास था। ओवरटेक कर झपटमार गिरोह ने पत्नी के हाथ से रुपये से भरा पॉलीथीन छीना और फरार हो गए।